लोगसभा चुनाफ दोजार चौबिस के पाचवे चरण में लखनाउ समेथ 14 लोगसभा सीटो पर सुबह साथ बजे से मद्दान शुरू हो गया है राजधानी के मौल एवे न्यूस्तित मुंसिपल नर्शरी स्कूल में उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्य मंत्री और बस्पा सुप्रीमो मायवती ने 7 बच के 5 मिनट पर मद्दान किया मद्दान करने के बाद बसपा सुप्रीमो मायवती ने मीडिया से बाचीत करते हुए कहा कि मैंने मद्दान कर दिया है उन्होंने सभी मद्दाताओं से अपीर करते हुए कहा कि मद्दान जरूर करें इसके लावा मायवती ने सभी राजनितिक दलों से जनहित के मुद्दों को प्रात्मिक्ता देने की बात कही उन्होंने आगे कहा कि इस बार बदलाव जरूर होगा कि जलपान आदिया बाद में करें पहले अपना बोड डालने के लिए जरूर जाहें तो यही मेरी देखास में अगलीन है और इसके साथ ही मैं यह भी कहना चाहूंगी कि यह जो अलक्षन हो रहा है तो इस बार हमें यह देखने के लिए निल रहा है कि जो यह चुनाव जैसे पूर में चुनाव देश और जनहित के मुद्वों को लेके होते थे लेकिन इस बार देश और जनहित के मुद्वों पर गम चुनाव हो रहा है आलोप और पट्टे आरोटे को दूसरे पर ज्यादा लगाए जा रहे हैं यह देश में जन्हित में ठीक नहीं है इसलिए मेरी सभी पार्टियों को यह कहना है कि उनको देश और जन्हित के जो मुद्धे हैं उनको प्राथमिस्ता देनी चाहिए किती सीटे आ रही है इस पार बहुजन समाज कर देखो आगे तो बोट परड़ा है बाजबे चरण का भी दो चरण और बचे हुए हैं तो बोट पर जाने तो जब रिजल्ट आजाएगा यह जब रिजल्ट आएगा तो दूद का दूद और पाई नहीं आप इसको कैसे देख सरकार बना रहे हैं लेकिन जब रिजल्ट आएगा तम मालूम पड़ेगा कि सरकार को इस पार्टी बना रही है और किस पार्टी को कितने सीटे इंडिया